हेलो दोस्तों, मैं विनोद आज आप लोगों को बताने जा रहा हूं किस तरह से आप प्रधानमंत्री आवास योजना में अपना नाम चेक करेंगे, अपना नाम पता करेंगे कि आपका नाम प्रधानमंत्री आवास योजना में आया है कि नहीं। अगर आप प्रधानमंत्री आवास योजना में फॉर्म भरे हैं, फॉर्म जमा किए हैं या ऑनलाइन किए हैं या ऑफलाइन किए हैं, तो किस तरह से आप अपना नाम चेक करेंगे, आपका नाम प्रधानमंत्री आवास योजना में आया है कि नहीं। इसके लिए आपको मेरा वीडियो को ध्यानपूर्वक अंत तक देखना पड़ेगा। मैं आपको बताऊंगा किस तरह से आप घर बैठे ही अपने मोबाइल या कंप्यूटर से आप अपना नाम चेक कर सकते हैं प्रधानमंत्री आवास योजना में। सबसे पहले दोस्तों, आप मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बगल वाले बेल आइकॉन को दबाइए जिससे कि आने वाले सारे नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। मैं इस तरह का वीडियो आप लोगों के पास लेकर आते रहता हूं। दोस्तों, सबसे पहले आप अपना गूगल का होम पेज खोल लीजिए। गूगल का होम पेज में आपको टाइप करना है iay.nic.in। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, क्या आपको टाइप करना है, लिखना है iay.nic.in। Type करने के बाद आप इसे सर्च कीजिए। सर्च करते ही आप देख सकते हैं आपके स्क्रीन पर ये प्रधानमंत्री आवास योजना का ऑफिशियल साइट पर लेके चला जाएगा, जहां देख सकते हैं ऊपर में दिया गया है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, नीचे ग्रामीण विकास मंत्रालय, प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण। इस पे आप देख सकते हैं सारे डिटेल्स दिया है, कितने जन रजिस्टर्ड कराए हैं प्रधानमंत्री आवास योजना के लिए, कितने लोग को सैंक्शनड हुआ है, कितना कंप्लीटेड हुआ है, कितना फंड ट्रांसफ़र हुआ है, ये सारे चीज़ आप एक साथ स्क्रीन पर देख सकते हैं। चलिए अब आप अपना नाम किस तरह से चेक करेंगे मैं बताता हूँ। देखिए मेनू दिया है about us, Awasoft, documents, guideline, stake holders. आपको स्टेक होल्डर्स पर क्लिक करना है। फिर से मैं बोल रहा हूँ, आपको कहाँ क्लिक करना है, स्टेक होल्डर्स। आप देख सकते हैं मैं स्टेक होल्डर्स पर क्लिक कर रहा हूँ। स्टेक होल्डर्स स्टेक होल्डर्स पर क्लिक कीजिए। स्टेक होल्डर्स पर क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं उसके नीचे आपको आएगा IAY PMAYG beneficiary. आपको पहला वाला IAY PMAYG beneficiary पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आप देख सकते हैं आपके पास सर्च बेनिफिशियरी डिटेल्स आया है, इंटर रजिस्ट्रेशन नंबर। अगर आपके पास रजिस्ट्रेशन नंबर है तो रजिस्ट्रेशन नंबर डाल के आप सबमिट कीजिए, आपके पास नाम का लिस्ट आपका आ जाएगा कि आपका अप्रूव्ड हुआ है या नहीं हुआ है। रजिस्ट्रेशन नंबर से आप अपना नाम सर्च करेंगे। अगर आपका नाम अप्रूव्ड हो गया तो अप्रूव्ड नाम दिखाएगा, अन्यथा दिखाएगा डेटा not found. दूसरा और एक तरीका है जिससे आप अपना नाम चेक कर सकते हैं। देख सकते हैं नीचे दिया है एडवांस सर्च। एडवांस सर्च, आप एडवांस सर्च से भी क्लिक करके सर्च कर सकते हैं। तो चलिए मैं आपको दूसरा तरीका भी बता देता हूँ किस तरह से आप सर्च करेंगे। एडवांस सर्च पर आप क्लिक कीजिए। एडवांस सर्च पर क्लिक करते ही आपके पास एक फॉर्म खुलेगा। आप देख सकते हैं आपके स्क्रीन पर एडवांस सर्च क्लिक करने के बाद एक फॉर्म आ गया है। State, district, block, panchayat, scheme name, ये सारे चीज़ को आपको वन बाय वन फिलअप करना है और चेक करना है। तो चलिए किस तरह से फिलअप करेंगे, मैं उदाहरण के तौर से मैं दिखा रहा हूँ। स्टेट आप चूज़ कीजिए। एग्जाम्पल का तौर से मैं स्टेट बिहार चूज़ किया, आप अपना स्टेट चूज़ कीजिएगा। उसके बाद देखिए डिस्ट्रिक्ट में आइए। डिस्ट्रिक्ट में आने के बाद आपके पास डिस्ट्रिक्ट का सारा लिस्ट खुल जाएगा। बिहार डिस्ट्रिक्ट का सारा लिस्ट खुल जा रहा है। आप यहाँ से अपना डिस्ट्रिक्ट चूज़ कीजिएगा। मैं उदाहरण का तौर से एक डिस्ट्रिक्ट चूज़ कर रहा हूँ। मैंने डिस्ट्रिक्ट अररिया एक चूज़ कर लिया, रैंडमली मैं चूज़ कर रहा हूँ मैं दिखाने के लिए। उसके बाद फिर ब्लॉक पर आइए। ब्लॉक पर आने के बाद देखिए ड्रॉप बॉक्स है, सेलेक्ट उसमें क्लिक कीजिए। करने के बाद आपका ब्लॉक सारे आ जाएगा। देखिए सारे ब्लॉक यहाँ दिखा रहा है। मैं फिर से अररिया ही ब्लॉक चूज़ कर रहा हूँ। उसके बाद पंचायत है, पंचायत आप अपना पंचायत चूज़ कीजिएगा। सेम प्रोसेस, आप उस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद सारे पंचायत आपको यहाँ दिखाएगा। जिस पंचायत में आप रहते हैं उस पंचायत को आपको यहाँ से चूज़ कर लीजिए। एग्जाम्पल का तौर से मैंने अररिया बस्ती पंचायत चूज़ कर लिया। करने के बाद आप नीचे देखिए स्कीम नेम, स्कीम नेम पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद प्रधानमंत्री आवास योजना के सारे स्कीम यहाँ शो करेंगे। आप जिस स्कीम के लिए अप्लाई किए हैं उस स्कीम को आपको चूज़ करना पड़ेगा। देख सकते हैं ये सारे स्कीम है, contingency fund, credit cum subsidy, heavy rain 5%। तो मैं प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के लिए अप्लाई किया था तो उसके लिए मैं चूज़ कर लिया। आप भी अपना प्रधानमंत्री ग्रामीण योजना के लिए चूज़ कर लीजिएगा। यहाँ पर देखिए लिस्ट आ गया आपका फाइनेंशियल ईयर का, इसमें साल का दिया हुआ है, जिस साल में आप अप्लाई किए थे वो देख लीजिए, और हो सके तो 1-2 साल बाद भी चेक करते रहिएगा। कभी-कभी जिस साल में अप्लाई करने से वो साल में नहीं आता है तो आप चूज़ कर लीजिए। मैं एग्जांपल के तौर से 2020-2021 चूज़ कर लिया। उसके बाद आपको सर्च नेम, मतलब आपका नाम यहाँ पर डालना पड़ेगा। आप अपना नाम डाल दीजिए जिस नाम से आप किए थे। अगर आप BPL है, अगर BPL number दिए हैं तो आप BPL number से भी सर्च कर सकते हैं। अकाउंट नंबर दिया है तो अकाउंट नंबर से भी सर्च कर सकते हैं। सर्च बाय सेंशन ऑर्डर है तो उससे भी कर सकते हैं, या search by father husband name, कोई भी इससे कर सकते हैं। या सारे चीज़ें तो सारे चीज़ देकर सर्च कीजिए। सर्च करने के बाद देखिएगा अगर आपका नाम आ जाता है तो आपका नाम यहाँ शो करेगा, अगर नहीं आता है तो आपका दिखाएगा डेटा not found. देख सकते हैं सर्च करने के बाद दिखा रहा है नो रिकॉर्ड फाउंड, मतलब मैं एग्जाम्पल का तौर से दिया था इसलिए ये नहीं दिखा रहा है। अगर आपका नाम आया होगा तो आपका नाम दिखा देगा, कब सेंशन हुआ, सारे डिटेल्स आपका यहाँ आ जाएगा। तो दोस्तों आज जानें किस तरह से आप प्रधानमंत्री आवास योजना में अपना नाम चेक करेंगे, आपका नाम प्रधानमंत्री आवास योजना के अंतर्गत अप्रूव्ड हुआ है कि नहीं, नाम आया है कि नहीं। दोस्तों अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा तो मेरा वीडियो को लाइक कीजिए, मेरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बगल वाले बेल आइकॉन को दबाकर नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए। मैं इस तरह का वीडियो आप लोगों के पास लेकर आते रहता हूं। धन्यवाद।